हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों SSC MTS का नेक्स्ट एनालिसिस आपके लिए लेकर आ चुके हैं और आज 15 अक्टूबर 2024 को हम 2nd shift का एनालिसिस इस वीडियो में करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट शिफ्ट का एनालिसिस वीडियो आपको दे चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा तो यहाँ पर आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। प्रॉपर तरीके से वहाँ पर अरेंज किए हुए हैं एनालिसिस वीडियो सारे, तो आप सभी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। क्लियर है। और इस वीडियो की पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगी? हमारी एप्लीकेशन पर और टेलीग्राम चैनल ग्रुप पर, जिन दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं, तो आप जाकर जरूर से एक बार ज्वाइन कर लीजिएगा और एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लियर है। इस वीडियो में हम जीके, इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग यानी कि चारों सब्जेक्ट के एनालिसिस के ऊपर बात करेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर से देखिएगा। क्लियर है। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन सभी से कहना चाहेंगे कि गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पर सेलेक्ट करके रखिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो आएगा सबसे पहले आप सभी को उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे जीके जीएस करंट अफेयर के फर्स्ट क्वेश्चन से। क्लियर है। पहला क्वेश्चन है हमारा, नटराज की जो कांस्य मूर्ति है ये किस काल के दौरान परिचित हुई थी? During which period was the bronze statue of Nataraj introduce? तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? चोल डायनेस्टी हो जाएगा। चोल जो काल था या चोल वंश जो था इस दौरान परिचित हुई थी नटराज की कांस्य मूर्ति। तो आपका करेक्ट आंसर चोल हो जाएगा। चोल संगम काल। क्लियर है। चोल संगम काल के दौरान दक्षिण भारत में तीन प्रारंभिक राज्यों में से एक थे, और तंजावुर और गंग गंगाई कोड चोलापुरम, है ना, इसके बड़े मंदिर चोल काल के दौरान बनाए गए थे। और चोल काल के दौरान मंदिरों से जुड़े शिल्पों में कांस्य चित्र बनाना सबसे विशिष्ट था। तो चोल कांस्य के चित्र दुनिया के सबसे अच्छे माने जाते थे। और नटराज की जो कांस्य मूर्ति थी, तो नटराज की कांस्य की मूर्ति चोलों के काल में बनाई गई थी। तो चोलों के शिलालेख प्राचीन भारत में विभिन्न प्रकार के करों के लिए 400 से अधिक शब्दों को संदर्भित करते हैं। चोल अभिलेखों में सर्वाधिक जो उल्लेखित है ये करविट्टी है, करविट्टी था, आपको ये स्पेशली याद रखना है। चोल अभिलेखों में सर्वाधिक उल्लेखित क्या था? करविट्टी। गाइज ये हमारी SSC MTS की स्पेशल टेस्ट सीरीज है जो सिर्फ और सिर्फ उन पचास रुपए में मिल रही है। लिमिटेड टाइम है, अगर अभी तक आपने एनरोल नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेस्ट चांस है, बेस्ट ऑफर है आप सभी के लिए। क्लियर है। और लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड है पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज, तो डेमो जरूर से आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिलेगी। अगर अभी तक आपने डेमो चेकआउट नहीं किया है तो कर लीजिएगा, स्पेशल ऑफर के तहत काफ़ी ज़्यादा छूट आपको दी जा रही है। और कोई डाउट कुछ क्वेरीज है तो नंबर पर भी आप जाकर कांटेक्ट कर सकते हैं और अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हैं एग्जाम तक। आप जितने भी आपको यहाँ पर टेस्ट दे रखे सभी को आप अटेम्प्ट करके अपना जो एग्जाम टाइम है या फिर अटेम्प्ट जो आप करने का आपका टाइम है उसको आप इंक्रीज कर सकते हैं। तो आप जरूर से एक बार चेकआउट करिएगा।
अगला क्वेश्चन है सुप्रीम कोर्ट में, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने न्यायाधीश को हटाने का जो प्रस्ताव है कब रखा गया था सुप्रीम कोर्ट में, तो 1991 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। When was the Supreme Court propose the removal of the जज, है ना। तो सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाने का जो प्रस्ताव रखा गया था ये कब रखा गया था, तो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने के लिए पहली बार जो प्रस्ताव पर संसद के 108 सदस्यों द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में हस्ताक्षर किए गए थे। तो ये 1991 की बात है, संसद में ये किया गया था। और ये न्यायमूर्ति पी रामास्वामी के खिलाफ था, जिन पर हरियाणा और पंजाब उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में उनके कार्यकाल से संबंधित गलत काम पर या गलत काम का आरोप था। और उन्होंने नवंबर उन्नीस सौ सतासी अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक, यानी कि नवंबर उन्नीस सौ सतासी से अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी तक मुख्य न्यायाधीश के रूप में काम किया था। अगला क्वेश्चन है विश्व अहिंसा दिवस जो है कब मनाया जाता है? When is the, देखिए when is world day of non violence observed, तो करेक्ट आंसर 2 अक्टूबर हो जाएगा। गांधी जयंती के दिन मनाया जाता है विश्व अहिंसा दिवस या अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, आप ऐसे बोल सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, है ना। तो महात्मा गांधी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। और अहिंसा का अंतर्राष्ट्रीय जो दिवस है एक वैश्विक अनुष्ठान है जो शिक्षा और जन जागरूकता के माध्यम से अहिंसा को बढ़ावा देता है। 15 जून 2007 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन है गांधी जी का जो पहला सत्याग्रह था, आप सभी से काफी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आई थिंक आपको क्लियर होगा कब हुआ था ये, तो 1917 में हुआ था, 1917 में। महात्मा गांधी ने अपना पहला जो सत्याग्रह है साल 1917 में बिहार का जो चंपारण जिला है यहाँ पर शुरू किया था और इसे चंपारण सत्याग्रह के नाम से ही जाना जाता है। ये भारत का पहला सविनय अवज्ञा आंदोलन था और ये जो आंदोलन था ब्रिटिश नील नीति के खिलाफ था। इस आंदोलन की जो शुरुआत एक उत्पीड़ित नील किसान पंडित राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर हुई थी और इस आंदोलन में गांधी जी ने किसानों के खिलाफ होने वाली जबरदस्ती का विरोध किया था और इस आंदोलन में गांधी जी ने अहिंसक सत्याग्रह का तरीका अपनाया था। इस आंदोलन के बाद सरकार ने पोषक तीन कठिया व्यवस्था को खत्म करने का फैसला लिया था और इस आंदोलन के बाद किसानों को उनसे हासिल की गई पूंजी का एक हिस्सा मुआवजे के तौर पर मिला था। इस आंदोलन के बाद गांधी जी एक राष्ट्रव्यापी नेता जो है ये बेसिकली बन गए थे। तो इनका जो पहला सत्याग्रह या पहला आंदोलन था यही था चंपारण सत्याग्रह, स्पेशली आपको याद रखना है। अगला है यूको माइनर पॉइंट, है ना। यूको माइनर पॉइंट किस खेल से संबंधित है, इस तरह से बताया है हमें, जूडो से रिलेटेड है, है ना। तो याद रखिएगा, कोई बता रहे थे कि यूरो कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है, तो ये फुटबॉल से रिलेटेड है यूरो कप, याद रखिएगा, हो सकता है आगे आपसे क्वेश्चंस बन जाए, है ना। तो दोनों हमने आपको बता दिए जो हमें जैसे मिला है, आप अब डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा आपके एग्जाम में आया था कौन सा नहीं आया था।
देखिए यूरो कप का जो आयोजन है संयुक्त यूरोपीय फुटबॉल संघ UEFA इसके द्वारा किया जाता है, जिसे आमतौर पर UEFA यूरो कप के रूप में जाना जाता है। और ये जो ट्रॉफी है फुटबॉल के खेल से संबंधित है। यूईएफ यूरो कप की जो शुरुआत है 1958 में हुई थी। इस टूर्नामेंट में केवल यूरोपीय महाद्वीप की टीमें ही टूर्नामेंट में जो है खेलने के लिए पात्र रखी गई थी और यह हर चार वर्ष में आयोजित होता है। कुल पचपन टीमें क्वालिफिकेशन के लिए पात्र है और अंतिम चौबीस अंतिम इवेंट के लिए पात्र है। अगला क्वेश्चन है आपका 1761 में कौन सा युद्ध हुआ था? सत्रह सौ इकसठ में जो युद्ध लड़ा गया था, what war the what war took place in 1761। तो करेक्ट आंसर पानीपत का तीसरा युद्ध हो जाएगा, third battle of Panipat. Correct answer रहेगा सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था, है ना। तीनों युद्ध आई थिंक आपको पता ही होंगे, हम आपको काफी बार रिवाइज करवा चुके, रिकॉल करवा चुके हैं चीजों को, और आज फिर वापस से हम वही करवाने वाले हैं। तो पानीपत का जो तीसरा युद्ध है सत्रह सौ इकसठ में मराठा साम्राज्य और हमलावर अफगान सेना अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। किसके बीच में? तीसरा मराठा साम्राज्य और अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। इसका परिणाम यह हुआ कि अब्दाली के हाथों सतलज नदी के उत्तर में पंजाब पर मराठों का आधिपत्य समाप्त हो गया। क्लियर है? अब बात करते हैं पानीपत की लड़ाइयों की। पहली लड़ाई पानीपत की, देखिए पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था ये हुआ था, लड़ाई हुई थी, ये हुई थी पंद्रह सौ छब्बीस में। दूसरी हुई थी पंद्रह सौ छप्पन में। तीसरी कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ में, जिसके बारे में क्वेश्चन में बात की गई है सत्रह सौ इकसठ वाली, है ना। तो याद रखना है पानीपत की जो पहली लड़ाई है ये तारीख भी आपको याद रखना है, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को लड़ी गई थी। ये जो लड़ाई है बाबर और इब्राहिम लोदी दोनों के बीच में लड़ी गई थी और इस लड़ाई में बाबर की जीत हुई थी और दिल्ली सल्तनत का अंत बेसिकली यहीं से हो गया था। और इस लड़ाई में मुगलों ने बारूद, आग्नेयास्त्र और मैदानी तोप खाने का इस्तेमाल किया था, है ना। मुगलों ने इसमें इस्तेमाल किया था इन चीज़ों का। फिर आती है पानीपत की दूसरी लड़ाई जो कि पंद्रह सौ छप्पन में बेसिकली लड़ी गई थी पाँच नवंबर को। और ये जो लड़ाई है अकबर और हेमू यानी कि हेमचंद्र, इन दोनों के बीच में हुई थी। इस लड़ाई में अकबर की जीत हुई थी, तो दोनों में अकबर की या मुगल की जीत हुई थी। तीसरी जो लड़ाई है ये पानीपत की, ये थी सत्रह सौ इकसठ वाली, है ना, सत्रह सौ इकसठ की। ये हुई थी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में। इस लड़ाई में अहमद शाह जो अब्दाली था इसकी जीत हुई थी। तो तीनों को आई थिंक आपको अच्छे से क्लियर होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, किस मध्यकालीन संगीतकार का जो जन्म है ग्वालियर में हुआ था? Which medieval musician was born in Gwalior? तो तानसेन करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तानसेन का जन्म ग्वालियर में हुआ था और इनका पूरा नाम था रामतनु पांडे। संगीतकार और गायक थे ये, और अकबर जो दरबार था इसके नवरत्नों में से एक थे तानसेन, और उनकी याद में तानसेन समारोह जो कि ग्वालियर में हर साल आयोजित होता है नामक एक राष्ट्रीय संगीत समारोह हर साल दिसंबर में बेसिकली ग्वालियर में मनाया जाता है इनके जन्म स्थान पर, यानी कि इनका जो समाधि है यहाँ पर, है ना। तानसेन पुरस्कार हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है।
तो ये आपको स्पेशली जो चीज़ें हैं ये तानसेन के बारे में याद रखना है, है ना। चलिए अब बात करते हैं बैजू बावरा की। यहाँ से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है, इसलिए हमने कवर करवाया है। ये भी मध्यकालीन भारत के ध्रुपद संगीतकार थे बैजू बावरा, और ग्वालियर के राजा मानसिंह तोमर और गुजरात के बहादुर शाह के दरबारी संगीतकारों में से एक थे बैजू बावरा। ग्वालियर राजा मानसिंह के शासनकाल के दौरान ब्रज भाषा में ध्रुपद शैली का निर्माण बैजू के जो पुरोहित थे इनके तहत हुआ था। तो आपको पॉइंट टू पॉइंट चीज़ों को थोड़ा सा देख लेना है। अगला क्वेश्चन है आपका, द ब्लू अम्ब्रेला किताब के लेखक कौन है? Who is the author of the book the blue umbrella, है ना। तो रस्किन बॉन्ड आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रस्किन बॉन्ड। कुछ इस तरीके से बता रहे थे कि रस्किन बॉन्ड को उनकी कौन से पुस्तक के लिए पुरस्कार मिला था, इस तरह से क्वेश्चन था आपका। तो देहरा में आर ट्रीज स्टिल ग्रो, है ना, ये पुस्तक थी इनकी, इसके लिए इनको एक अवार्ड मिला था, है ना। तो जो भी हो आपको हमने क्लियर कर लिया है, जैसे जैसे क्वेश्चंस मिले सारे आपको हमने कंफर्म करवा दिए। बात करें रस्किन बॉन्ड की, तो ब्रिटिश मूल के भारतीय लेखक है ये रस्किन बॉन्ड, और the room on the roof Ruskin Bond द्वारा लिखा गया पहला उपन्यास है। तो इनका अगर पहला उपन्यास पूछा जाए तो the room on the roof, है ना, the room on the roof ये है इनका पहला। और अंग्रेजी में उनके उपन्यास देहरा में आर ट्रीज स्टिल ग्रो, इनके लिए इन्हें जो है 1982 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और 1999 में पद्मश्री, 2014 में पद्म भूषण जो सम्मानित से भी सम्मानित किया गया। तो आपको स्पेशली चीज़ें थोड़ी सी याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ओडिशा में स्टील प्लांट कहाँ पर है? Where are the steel plant located in Odisha? तो ये राउरकेला में है, राउरकेला जो कि उड़ीसा में है। तो राउरकेला स्टील प्लांट के नाम से ही इसका नाम है। ये भारत के उड़ीसा राज्य के राउरकेला जो शहर है इसमें स्थित है, और ये भारत के सबसे बड़े इस्पात संयंत्रों में से एक है। इसका जो संचालन है सरकारी स्वामित्व वाली जो भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड है, SAIL steel authority India limited, इसके द्वारा किया जा रहा है। तो आपको याद रखना है भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड, इसके द्वारा इसका जो है संचालन किया जा रहा है। और संयंत्र जो है पश्चिमी जर्मनी के सहयोग से स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ उनसठ में उत्पादन इसमें शुरू किया गया था। अगला क्वेश्चन है, पानी पानी जो है धुंधला क्यों दिखता है, या जल जो है ये बेसिकली धुंधला जो है क्यों दिखाई देता है? Why what why does the water appear blurry, है ना। तो ये होता है कुल निलंबित ठोस कण के कारण, टी एस एस, यानी कि थोड़ी सी हम डिटेल भी आपको फिर बता दें। जल में अशुद्धियाँ जो होती हैं उनको बोला जाता है। तो जल में अशुद्धियों के प्रकारों में जैसे कि धूल, गंदगी, हानिकारक रसायन, कार्बनिक संदूषण, रेडियोलॉजिकल संदूषण और कुल निलंबित ठोस कण एस टी टी, है ना, टी एस एस, ये शामिल हो सकते हैं। तो इनकी वजह से जो है पानी धुंधला दिखाई देता है। दृश्य कण जो जिससे जल धुंधला और अस्पष्ट दिखाई दे सकता है वह टी एस एस है। और जल में अशुद्धियों के प्रकारों में धूल, गंदगी, हानिकारक जो चीज़ें हैं ये सभी आती हैं। सकल निलंबित ठोस दृश्य कण होते हैं जो जल को धुंधला और अस्पष्ट जो है दिखाई दे सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, कुजुल कटफिसेस के बाद कुषाण वंश का जो शासक था ये कौन बना था? तो उसका पुत्र बना था विम कटफिसेस, याद रखना है। कुजुल कटफिसेस के बाद में कुषाण वंश का जो शासक बना था उसका पुत्र बना था विम कटफिसेस, याद रखना है। और विम कटफिसेस जो है इसको कैटफिसेस द्वितीय के से भी जाना जाता था। दो कटफिसेस शासक थे, कौन सा? एक तो था कुजुल कटफिसेस, उसके बाद में उसका पुत्र विम कटफिसेस। इनके बाद कुषाण वंश की जो बागडोर थी ये कनिष्क ने संभाली थी, तो आपको स्पेशली याद रखना है। कुषाण वंश की जो स्थापना है कुजूला कटफिसेस ने की थी, उसके बाद में उसका पुत्र आया था विम कटफिसेस, है ना, जो कि यहाँ पर मेंशन है विम कटफिसेस। क्लियर है। पहले कुषाण वंश की जो स्थापना है कुजूला कटफिसेस ने की थी और विम कटफिसेस ने भारत में सोने के सिक्के जारी किए थे। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसका पुत्र था ये जो कि इसके बाद में आया था विम कटफिसेस, इसने भारत में सोने के सिक्के जो थे जारी करवाए थे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरे कुषाण जो वंश है इसकी स्थापना किसने की थी? पहले कुषाण वंश की स्थापना कुजूला कटफिसेस ने की थी और दूसरे कुषाण वंश की जो स्थापना थी थी कनिष्क ने। तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे क्वेश्चन बन सकता है और आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं। उनकी राजधानियां पेशावर और मथुरा थी। सबसे प्रसिद्ध कुषाण शासक कनिष्क था और उन्हें द्वितीय अशोक के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, फैक्ट आप याद रखिएगा, द्वितीय अशोक के नाम से किसे जाना जाता है? कनिष्क को, जिसने जो है द्वितीय या दूसरे कुषाण वंश की स्थापना की थी। तो कुषाण वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? कनिष्क। उन्होंने जो है अठहत्तर ईस्वी में एक नए युग की शुरुआत की जिसे शक संवत के रूप में भी जाना जाता है और भारत सरकार का उपयोग किया जाता है, है ना। तो कनिष्क बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का एक महान संरक्षक था कनिष्क। अंतिम महान कुषाण शासक वासुदेव प्रथम था, आपको स्पेशली याद रखना है। अंतिम महान कुषाण शासक कौन था? वासुदेव प्रथम। और कुषाण भारत के पहले शासक थे जिन्होंने सोने के सिक्के जारी किए थे। तो इसमें भी आपसे पर्टिकुलर शासक का नाम भी पूछा जा सकता है, विम कटफिसेस, जिन्होंने सोने के सिक्के जारी किए थे। तो आपको ये थोड़ी सी डिटेल स्पेशली याद रखना है। आप सभी के लिए इतनी मेहनत कर कर हम लेकर आए हैं तो आपको इसका बेनिफिट भी जरूर से लेना है, है ना। अगला है, नरेंद्र मोदी ने 2023 में सावित्रीबाई फुले पुरस्कार दिया था, वो कौन से क्षेत्र से, इस तरह से क्वेश्चन था। ये एग्जैक्ट है ना इस तरह से होगा या नहीं होगा हम वो तो हम बता नहीं सकते आपको, पर नरेंद्र मोदी ने सावित्रीबाई फुले की जयंती पर उन्हें श्रद्धांजलि दी, वहाँ कौन सा क्षेत्र से है, इस तरह से ये क्वेश्चन थोड़ा सा हो सकता है, जिसको हमने थोड़ा सा सही वे में डालने में बेसिकली थोड़ी सी कोशिश की है। बाकी एग्जैक्ट जो मिला है वो भी हमने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो समाज सुधारक थी सावित्रीबाई फुले, है ना, शिक्षिका और कवयित्री थी ये। सावित्रीबाई फुले भारत की पहली महिला शिक्षक थी। उनका योगदान महिलाओं और उत्पीड़ित जो वर्ग थे इनके लिए समानता और शिक्षा को बढ़ावा देने में रहा है और उन्होंने बाल विवाह सती प्रथा का विरोध किया। सावित्रीबाई फुले ने ज्योतिराव फुले के साथ मिलकर विधवा पुनर्विवाह के लिए काम किया। उन्होंने महिलाओं के अधिकारों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए महिला सेवा मंडल जो है ये खोला था और उन्होंने ज्योतिराव फुले के साथ मिलकर बलात्कार पीड़ितों के लिए बहलता प्रतिभा खंड गृह नामक देखभाल केंद्र भी खोला था। तो ये भी आपको स्पेशली थोड़ा सा देख लेना है।
अगला है आपका एन ए सी आई, है ना, N A C L plus H two O plus C O two plus N H three, है ना, ये अभिक्रिया कर रहा है किसके साथ में, I think यही आपका क्वेश्चन था, है ना। तो N A C L plus H two O plus C two C O two plus N H three, है ना, ये किसके साथ में अभिक्रिया कर रहे हैं, तो ये कर रहे हैं N H four C L plus N A H C O three, है ना। तो आपको ये याद रखना है, ये आपका यहाँ से बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। सोडियम क्लोराइड NaCl, पानी H two O, carbon dioxide C O two और अमोनिया ये है NH3। इसके बीच रासायनिक समीकरण है NaCl plus H two O plus C O two plus N H three plus, और ये अभिक्रिया कर रहे हैं इसके साथ NH4, है ना, N H four C L plus N A H C O three, तो याद रखना है। और इस समीकरण के मुताबिक सोडियम क्लोराइड पानी और कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया से अमोनिया क्लोराइड और सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट NaCa, देखिए NaHCO3 ये बनता है, है ना, कार्बोनेट से ये बनता है। तो आपको स्पेशली याद रखना है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को बेकिंग सोडा भी कहा जाता है। सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है ये इससे बन अभिक्रिया करके बन रहा है, तो आपको याद रखना है इसे बेकिंग सोडा भी कहा जाता है। अगला है देखिए, और हो सकता है ऑप्शन में आपको सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी दे रखा हो, तो हो सकता है यही आपसे पूछा गया हो कि क्या बन रहा है इससे, है ना, तो याद रखिएगा। कथक नृत्य शैली के लिए 2019 में पद्मश्री से किसे सम्मानित किया गया था, तो ये मंजूश्री चटर्जी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। मंजूश्री चटर्जी जो है इनको 14 मई 1941 को कलकत्ता में जन्मी है। ये मंजूश्रा मंजूश्री चटर्जी इनका नाम है। नलिन कुमार गांगुली के नेतृत्व में कथक नृत्य जो है इन्होंने सीखना शुरू किया था। बाद में गुरु शंभू से कला में प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद उन्होंने कई राष्ट्रीय समारोह में प्रदर्शन किया और भारत और विदेशों में कार्यशालाओं और व्याख्यान जो प्रदर्शन है इनका नेतृत्व भी इन्होंने किया है। कलकत्ता में अपने कला विहार नृत्य स्टूडियो में महत्वाकांक्षी कथक नर्तकियों का मार्गदर्शन ये बेसिकली करती रही है। अगला क्वेश्चन है आपका, राजा भुवनेश्वरी पुरस्कार 2023 में किसके साथ दिया गया? इस तरह से खेलो इंडिया गेम्स या राष्ट्रमंडल खेल, इस तरह से था। एग्जैक्ट समझ में नहीं आ रहा है क्वेश्चंस क्या है, अगर आपको समझ में आ रहा है वो पता है क्या था तो कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा, बाकी लोगों को भी क्लियरली पता चल पाए। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, 0.04 में कितने हर्ट्ज होते हैं? इस तरह से था, how many hertz are there in 0.04। तो देखिए 0.04 सरपन और 60 हर्ट्ज आवृत्ति वाली मोटर में एक रोटर विद्युत धारा आवृत्ति जो होती है ये कितनी होती है, 2.4 हर्ट्ज होगी, है ना। तो ये इस तरह से फॉर्मेट होगा, थोड़ा सा इसका ये फॉर्मेट में थोड़ा सा चेंजेस की ज़रूरत है। अगला है, कोई व्यक्ति किसी जगह का संरक्षण करता है तो उसे क्या कहते हैं, संरक्षक या संरक्षक या रक्षक उसको ऐसा बोल सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, मैं दीवाना हूँ गीत के बारे में आया था। What come about the song मैं दीवाना हूँ, तो ये गणेश हेगड़े ऑप्शन में इस तरह से आपको नाम दे रखे थे, तो गणेश हेगड़े दे रखा था। क्वेश्चन इस तरह से भी हो सकता है कि मैं दीवाना हूँ जो है इसके गीतकार कौन थे, या फिर कोरियोग्राफर, या फिर इसके जो है गीत को किसने लिखा था, इस तरह से भी आपका ये हो सकता है। तो आप गणेश हेगड़े दे रखा था, करेक्ट आंसर आपका यही रहेगा। गायक और कोरियोग्राफर है ये इसके मैं दीवाना हूँ गए, और उन्हें अपने पहले संगीत वीडियो अपने एकल में दीवाना के लिए का निर्माण, लेखन, निर्देशन और अभिनय करने वाले पहले भारतीय पॉप स्टार के रूप में जाना जाता है। तो याद रखिएगा इसका निर्देशन भी इन्होंने ही किया था, लेखन, निर्देशन, अभिनय, है ना। तो ये सारी चीज़ें हैं, तो हो सकता है यहीं से आपका क्वेश्चन बनाओ। राजा बालेंद्र सिंह ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो ये है राष्ट्रीय खेलों में सबसे ज़्यादा जो स्वर्ण पदक जीतने वाली टीम है उनको दी जाने वाली एक ट्रॉफी है ये। तो ये आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, राष्ट्रीय खेलों में जो है इस तरह से ही आपको क्वेश्चंस का ऑप्शंस मिला होगा। तो राजा बालेंद्र सिंह ट्रॉफी राष्ट्रीय खेलों में सबसे ज़्यादा स्वर्ण पदक जीतने वाली टीमों को दी जाने वाली ट्रॉफी है। साल 2023 में राष्ट्रीय खेलों में महाराष्ट्र ने यह ट्रॉफी जीती थी और महाराष्ट्र ने इस टूर्नामेंट में पदकों की संख्या में भी बढ़त बनाई थी। साल 2022 के राष्ट्रीय खेलों में सर्विसेज जो था इसने ये ट्रॉफी जीती थी। तो 22-23 दोनों को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका research and analysis wing रो। रो का आपसे पूछा है कि रो के चीफ कौन है अभी वर्तमान में, who is the research and analysis wing chief. तो करेक्ट आंसर रवि सिन्हा रहेगा आपका। अभी वर्तमान में रवि सिन्हा जो है ये रो के चीफ है या रिसर्च एंड एनालिसिस विंग, आपसे ये फुल फॉर्म भी इसका पूछा जा सकता है। तो याद रखना है research and analysis wing रो यानी भारत की बाहरी जासूसी एजेंसी है ये, और इसके जो वर्तमान प्रमुख है यह है आईपीएस अधिकारी रवि सिन्हा। तो याद रखना है जासूसी एजेंसी जो रो है इसके जो प्रमुख है या फिर चीफ है ये रवि सिन्हा है, जो कि एक आईपीएस अधिकारी है। रवि सिन्हा 1988 बैच के छत्तीसगढ़ कैडर के आईपीएस अधिकारी है और वे दिल्ली के सेंट स्टीफन्स जो कॉलेज है इससे पढ़े हैं। जम्मू कश्मीर, पूर्वोत्तर और भारत के पड़ोसी देशों में ये काम बेसिकली कर चुके हैं और पड़ोसी देशों के मामले में विशेषज्ञ ये बेसिकली माने जाते हैं। इसके अलावा रो में ऑपरेशनल विंग ये बेसिकली संभाल चुके हैं, तो रो में भी ये ऑपरेशन विंग संभाल चुके हैं और सामंत गोयल की जगह इनको रो के प्रमुख बनाया गया है। पहले इनसे पहले सामंत गोयल थे। तो आपको ये सारी चीज़ें इनके बारे में स्पेशली याद रखनी है। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग ये रो है जो कि भारत का एक बाहरी जासूसी केंद्र है, संगठन या एजेंसी ये है। अगला है आपका देवदास फिल्म का जो संगीत और लेखन है ये किसने किया था, इस तरह से क्वेश्चन था, who compose the and wrote the movie Devdas, है ना। संगीतकार इस्माइल दरबार थे, कौन थे? संगीतकार थे इस्माइल दरबार, और गीत जो था ये था नुसरत बद्र का। तो music director was Ismail Darbar and lyrics were Nusrat Badr.
बद्र याद रखना है आपको। साल 2002 में आई थी ये फिल्म देवदास। इसके संगीतकार इस्माइल दरबार थे और गीत नुसरत बद्र ने लिखे थे। इस फिल्म में श्रेया जो घोषाल थी, कविता कृष्णमूर्ति और उदित नारायण ने आवाज़ दी थी, तो आपको ये भी याद रखना है। साल 2018 में आई फिल्म देवदास के संगीतकार थे मनी शर्मा और इस फिल्म का जो ऑडियो लॉन्च है 21 सितंबर 2018 को अक्कीनेनी नागेश्वर राव के जन्मदिन पर हुआ था। अगला क्वेश्चन है आपका शारदा, सरदा बेसिकली इसका नाम है सरदा नदी, है ना, सरदा नदी। तो सरदा जो नदी है ये नेपाल में कहाँ से निकलती है? Where does the river Sarda originated in Nepal? तो करेक्ट आंसर कुमाऊं हिमालय का जो मिलन हिमनद है यहाँ से ये निकलती है सरदा नदी नेपाल में, है ना। तो कुमाऊं हिमालय के मिलन हिमनद से निकलती है। सरदा नदी नेपाल के कुमाऊं हिमालय के मिलन हिमनद से निकलती है और इसे गौरी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। ये जो नदी है भारत और नेपाल सीमा पर घाघरा नदी में मिलती है। सरदा नदी को काली नदी या फिर महाकाली नदी के नाम से भी जाना जाता है, तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी कौन सी है? What are the disease cause by bacteria, है ना। तो करेक्ट आंसर आपका रहेगा कुष्ठ रोग हो गया, जैसे कि आंत्र ज्वर हो गया, प्लेग, टेटनस, उपदंश जिसको, और इसके अलावा डिप्थीरिया हो गया, एंथ्रेक्स हो गया, तपेदिक, निमोनिया, मेनिनजाइटिस। अब ये सारी जो बीमारियां हैं ये किसके कारण होती है? बैक्टीरिया के कारण। तो अब इन्हीं में से एक ऑप्शन आपको मिला हुआ और आपको वहीं पर क्लिक करना था। देखिए बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियां संक्रामक जैविक रोगों में सबसे आम बीमारियां हैं और ये बीमारियां एकल कोशिका वाले जीवों से होती है जो शरीर में विषाक्त पदार्थों को बढ़ाते हैं या फिर छोड़ते हैं। इनका अक्सर जो है एंटीबायोटिक दवाओं से इलाज से इनका जो है उपचार बेसिकली किया जाता है, तो आपको याद रखना है। अब यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस एग्जैक्ट जीके में हमसे आपसे पूछे गए हैं एग्जाम में, पूरे के पूरे जितने हमें मिल पाए सारे के सारे हमने आपको बताने में एग्जैक्ट हेल्प की है, जो कि 100% एक्यूरेट है। जो हमें मिला डेटा सेम टू सेम हमने आपको बता दिया। क्लियर है? तो आप सभी को जो है इसको अच्छे से कवर कर लेना है सारे को, जो जो टॉपिक देखने को मिले इनको। अब हम आगे इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग की ओर आगे बढ़ेंगे। अभी वीडियो में बने रहेगा आप। थोड़ी सी अनाउंसमेंट है आप सभी के लिए, एसएससी जीडी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, सिर्फ उन पचास रुपये में मिल रही है, फोर्टी नाइन रुपीज़ की। अगर अभी तक आपने इनरोल नहीं किया तो कर लीजिएगा, बेस्ट चांस है, बेस्ट ऑफर है, लिमिटेड टाइम है। डेमो और चेकआउट नहीं किया तो कर लीजिएगा, लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ट है। कोई डाउट है कुछ क्वेरी तो नंबर है, कॉन्टैक्ट भी आप कर सकते हैं। यह हमारी एसएससी जीडी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है और ये हमारी एमपीएसआई की भी स्पेशल टेस्ट सीरीज है जो कि लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड है। तो इन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार जाकर जरूर से इनका चेकआउट डेमो आप कर लीजिएगा, है ना। चलिए अब हम बात करते हैं इंग्लिश की। देखिए इंग्लिश में वन वर्ड से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्लोज टेस्ट से एक क्वेश्चन बनाए। तो गाइस ये क्वेश्चंस के नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस है थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है, क्योंकि कभी कभार जो है क्वेश्चंस एग्जैक्ट याद नहीं रह पाते कि कभी कभी कितने क्वेश्चंस आए हैं, तो जितना जिनको याद आया है उतना उन्होंने बता दिया है हमें। तो अगर थोड़ा बहुत आगे पीछे भी हो तो आप थोड़ा सा देख लीजिएगा। बाकी वन वर्ड से बता रहे थे कि दो क्वेश्चन है, क्लोज टेस्ट से एक बताया है, एरर से एक क्वेश्चन है, आइटम फ्रेसेस से तीन क्वेश्चन पूछे गए, एंटोनियम सिनोनियम यानी कि एंटोनियम से एक था, सिनोनियम से दो क्वेश्चन थे, फिलर से भी आपका क्वेश्चन था, इनकरेक्ट वाला क्वेश्चन भी पूछा गया और फिल इन द ब्लैंक से भी आपका क्वेश्चन बना है। इसके अलावा मैथ्स में अलजेब्रा से क्वेश्चन बना है और मेंसुरेशन टू डी थ्री डी से एक क्वेश्चन था, सिंबल चेंज वाला क्वेश्चन था आपका, परसेंटेज से या प्रतिशत से दो क्वेश्चन थे, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन था, एस आई सी से एक क्वेश्चन था, इसके अलावा एवरेज से एक था, नंबर सिस्टम से दो क्वेश्चन, एलसीएम एचसीएफ से एक क्वेश्चन था, सिंप्लीफिकेशन से दो क्वेश्चन पूछे गए। इसके अलावा रेशियो से एक क्वेश्चन था आपका, पाइप और टंकी से क्वेश्चंस बनाए, ट्रेन वाला क्वेश्चन भी पूछा गया और एजेस वाला क्वेश्चन भी आपका बना है, है ना। तो इन सभी से क्वेश्चंस आपके पूछे जा रहे हैं, आप अच्छे से याद रखिएगा सारे टॉपिक को। बात करें रीजनिंग में तो पेपर फोल्डिंग से क्वेश्चंस पूछा गया, सीरीज से क्वेश्चंस बना है आपका, वेन डायग्राम से एक क्वेश्चन था, एनालॉजी से क्वेश्चन है, पहुंचे यानी कि डाइस से आपका क्वेश्चन जो है ये बेसिकली पूछा गया है, डाइस से भी एक क्वेश्चन पूछा है। क्लोज में से तीन क्वेश्चन थे, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चन था, मिरर इमेज से एक क्वेश्चन था आपका, काउंटिंग फिगर से एक क्वेश्चन था। इसके अलावा आपका जो और क्वेश्चन था ये था मिसिंग नंबर से, फिगर सीरीज से दो क्वेश्चन थे। तो हमने जितना आपको बताया है मैथ्स का हमने ऑल आपको बता दिया कौन कौन से टॉपिक आपको आए, रीजनिंग में आपको बता दिया कौन कौन से टॉपिक आए, इसके अलावा जीके का और जीएस का हमने आपको कवर करवा दिया, जीके जीएस मैथ्स रीजनिंग का करंट अफेयर का। और इसके अलावा हमने गाइस आपको इंग्लिश का भी कवर करवा दिया कि कहाँ कहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए। तो हमने आपको ऑल फोर जो सब्जेक्ट है इनका ऑल ओवर रिव्यू दे दिया है कि किस तरह के क्वेश्चंस आपके जीके जीएस में पूछे गए वो बता दिए। मैथ्स रीजनिंग और इंग्लिश में हमने आपको ऑल टॉपिक बता दिए, जिससे आपको आई थिंक काफ़ी हद तक आइडिया लग चुका होगा कि जो पैटर्न है आपके एग्जाम का वो किस तरफ जा रहा है, है ना। तो आप उसी के अकॉर्डिंग आगे की तैयारी को कंटिन्यू रखिएगा, जो जो टॉपिक एग्जाम में देखने को मिल रहा है उन पर अच्छे खासे कमांड आप करके रखिएगा, है ना। इसमें हम आपकी पूरी हेल्प कर रहे हैं, जितना हमसे बन रहा है हम सारी आपको जो है हेल्प कर पा रहे हैं आपकी। फिर भी कोई अगर आप चाहते हैं स्पेशली तो आप कमेंट में भी कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम पर भी पूछ सकते हैं। ये एसएससी जीडी के स्पेशल टेस्ट सीरीज सिर्फ उन पचास रुपये, अगर आपने इनरोल नहीं किया तो कर सकते हैं, लेटेस्ट है और आपको काफ़ी हेल्प यहाँ से मिलेगी, है ना। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, डेमो जरूर से चेकआउट करिएगा, पाँच सौ से अधिक टेस्ट है। ये एसएससी जीडी की है और ये हमारी एमपीएसआई की है। इन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में। पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। जो लोग फालतू में परेशान होते हैं वो बिल्कुल फालतू में परेशान मत हो। और हम एक चीज़ कहना चाहेंगे, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके अभी तक कुछ लोग बता रहे हैं कि अभी तक हमें पीडीएफ नहीं मिल रही, पीडीएफ कहीं नहीं है, पीडीएफ एप्लीकेशन में है। एप्लीकेशन पर क्या करना है, जाना है आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से कर लीजिए, या प्ले स्टोर पे जाए Royal Study सर्च करिएगा, ये Royal Study सर्च कर लीजिएगा, यही नाम सर्च करने के बाद में उसको इंस्टॉल करिए। इंस्टॉल करने के बाद मोबाइल नंबर से अपने लॉगिन कर लीजिएगा, पासवर्ड बना लीजिएगा। उसके बाद में आपको होम पर आ जाना है। होम का जो है सेक्शन आपको दिखा जाएगा, जो कि मेन इंटरफेस है एप्लीकेशन का। वहाँ पर आपको थोड़ा सा जो है अलग अलग टाइल्स देखने को मिलेंगे, पेड कोर्स, टेस्ट सीरीज वगैरह, अलग अलग ई बुक वगैरह। तो वहाँ पर एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी, स्टडी मटेरियल, है ना, स्टडी मटेरियल करके आपको देखने को मिलेगा चीज़ें। उस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे ही करेंगे तो आपको MTS analysis का एक फोल्डर मिलेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद में सारी पीडीएफ आपके सामने आ जाएगी। आप और कोई भटकना नहीं है, आपको सीधी सादा एक काम करना है जो हमने आपको बताया है, वहीं पर आपको सारी पीडीएफ व्यवस्थित रूप से मिलेगी। जैसे जैसे अपडेट करते जाएंगे पीडीएफ आपको मिलती जाएगी, तो आप वही से जो है पूरी पीडीएफ को अच्छे से डाउनलोड भी कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, है ना। और तो यही चीज़ें हैं। बाकी अगर कोई डाउट है कुछ क्वेरीज है तो आप कमेंट में कमेंट करके भी बता सकते हैं। इस वीडियो को आप सभी की शेयर और लाइक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।